हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज मैं आपको बताऊंगा kapti baaj ki kahani। दोस्तों, एक पेड़ था, उस पेड़ की डाली पर एक बाज रहता था और दोस्तों उसी पेड़ के नीचे एक लोमड़ी भी रहती थी। एक दिन जब लोमड़ी जंगल में जा रही थी तो बाज ने सोचा, अब तो ये चली गई है, मैं इसके बच्चे को लाकर अपने बच्चों को खिला देता हूँ। तो दोस्तों, जब लोमड़ी जंगल में चली गई तो वह बाज लोमड़ी के बच्चे को अपने घोंसले में ले आया। और दोस्तों, कुछ देर बाद जब लोमड़ी पेड़ के नीचे आई तो उसे अपने बच्चे दिखाई नहीं दिए। तो लोमड़ी ने सोचा कि मेरे बच्चे ये बाज ही लेकर गया होगा। लोमड़ी ने उस बाज से कहा कि हे बाज, मेरे बच्चे लौटा दो वरना अच्छा नहीं होगा। बाज ने सोचा, मैं तो पेड़ में ऊपर बैठा हूँ, ये नीचे मेरा क्या करेगी। तो दोस्तों, इतनी ही देर में लोमड़ी ने सोचा कि मुझे कुछ ना कुछ उपाय करना पड़ेगा। और दोस्तों, लोमड़ी पास के एक मंदिर में गई और मंदिर में से एक जलती हुई लकड़ी ले आई और जलती हुई लकड़ी को पेड़ के नीचे आग लगा दी। उससे दोस्तों उस पेड़ में भी आग लग गई। इसलिए बाज ने सोचा, अब तो मैं नहीं बचूंगा और मेरे बच्चे भी मारे जाएंगे। इसी वजह से दोस्तों बाज ने उस लोमड़ी का बच्चा उसे लौटा दिया और दोस्तों वह अपने बच्चे को लेकर भी उड़ गया। तो दोस्तों, हमें ये कहानी से ये शिक्षा मिलती है कि हमें हमेशा दिमाग से काम करना चाहिए। दोस्तों, अगर कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। और दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर दें। मिलते हैं मेरे प्यारे दोस्तों।